अपने परिवार का लेखा जोखा लेकर के हमारे देश में आज भी स्वयं प्रेरणा से एक छोटा वर्ग परिवार को सीमित करके अपने परिवार का भी भला करता है और देश का भला करने में बहुत बड़ा योगदान देता है। ये सब सम्मान के अधिकारी हैं, ये आदर के अधिकारी हैं। जिनका उनका जितना सम्मान करें, छोटा परिवार रख के भी वो देशभक्ति को ही प्रकट करते हैं।
पंद्रह अगस्त को लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री मोदी ने बढ़ती जनसंख्या पर चिंता जताई थी। उन्होंने कहा था, छोटा परिवार रखना देशभक्ति है, उनका सम्मान होना चाहिए। अब यूपी की योगी सरकार उसी लीक पर चल पड़ी है। योगी सरकार नई जनसंख्या नीति लाने पर विचार कर रही है, जिसके तहत दो बच्चों से ज्यादा वाले परिवारों को सरकारी सुविधाओं का फायदा नहीं दिया जाएगा। ये लोग ना तो सरकारी नौकरी में जा सकेंगे और ना ही पंचायत चुनाव लड़ सकेंगे।
कुछ राज्यों में ये समझ में आ रहा है कि वहां पर दो परिवारों में जिनके दो बच्चे से अधिक हैं, वो ग्राम पंचायत के चुनाव, पंचायती चुनाव के चुनाव से वंचित रह सकते हैं और यदि वो सरकारी नौकरी में आना चाहेंगे तो उससे भी वंचित हो सकते हैं। इस तरह का सूचना हमारे आ, हमको प्राप्त हुआ है।
uttar pradesh की जनसंख्या बीस करोड़ के पार चली गई है। बढ़ती आबादी का मुद्दा विधानसभा में भी उठा। कुछ विधायकों ने दो बच्चों की नीति लागू करने पर भी जोर दिया। अब योगी सरकार इसे लेकर गंभीर दिख रही है।
अभी क्योंकि ये प्रश्न अभी बजट के सत्र में आया था और हमने इसका पता भी लगाया था, तो कुछ राज्यों में इस तरह का चल रहा है। इसी को हम पहले पता लगा के तभी इस बात को हम आगे बता पाएंगे कि किस तरह से उन राज्यों में चल रहा है, क्या हमारे राज्य के लिए सहमति बन सकता है इस पर, तब इसको फिर हम रखेंगे, क्योंकि इतना आसान नहीं है इसको करने के लिए।
नहीं, लोकतंत्र में चुनी हुई सरकार को काम करने का अधिकार है, जनसंख्या पर काम करे अच्छी बात है, मगर जिन मुद्दों पर uttar pradesh की जनता को जनमत मिला, योगी सरकार को जो जनमत मिला, पौने तीन साल का जो कार्यकाल गुजरा, ना तो लोगों को रोजगार मिल रहा है और ये पहला ऐसा राज्य बन गया है जहां शाम को महिलाएं घर से निकलती हैं। कानून व्यवस्था की स्थिति जस की तस बनी हुई है। uttar pradesh में लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है, पलायन कर रहे हैं उत्तर, तो इन सारे मुद्दों को भटकाने की योगी सरकार की साजिश नजर आती है।
जनसंख्या को काबू करने के लिए कई देशों ने प्रोत्साहन और सजा की पॉलिसी अपनाई है, लेकिन ये कितना कारगर रहा इस पर भी सवाल है। अब देखना यह है कि दो बच्चों की पॉलिसी लाकर योगी सरकार ये गंभीर कदम उठाती है या फिर एक और विवाद को निमंत्रण देती है।